Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो, जैसा कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। आपके अपने Chandigarh में एक और वैकेंसी निकली है, ठीक है। और Chandigarh के कौन से डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकली है वो मैं आपको आगे बताऊँगा। पोस्ट के नाम देख सकते हो आप लोग, Assistant की पोस्ट है, Attendant की पोस्ट है एंड Helper की पोस्ट है, ठीक है। जिसमें कि मेल कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं एंड फीमेल कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी अभी मैं आपको आगे बताऊंगा एंड लास्ट डेट क्या अप्लाई करने की उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। बट उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो and if you have not subscribe this channel then please do subscribe the channel, also press the bell icon so you can get all the latest update from our channel. तो चलिए दोस्तों, अब हम स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सो, जैसा कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख सकते हो, Department of Social Security and Women and Child Development Punjab Chandigarh में आप लोगों की वैकेंसी निकली है। जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की या एप्लीकेशन रिसिप्ट की उनके पास पहुंचने की वो है 22 नवंबर 2021, ठीक है। पोस्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। पहली पोस्ट है आप लोगों की नर्सिंग Assistant की। इसमें फार्मेसी मांगी है और दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है। टोटल एक पोस्ट है। सैलरी इसमें आपको fifteen thousand rupees per month, पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ दी जाएगी। अगली जो पोस्ट है वो Attendant की है। Attendant की पोस्ट के लिए इन्होंने बोला है कि अगर आपने मिडिल स्टैंडर्ड विद एट्थ और पास कर रखी है, मतलब अगर आपने आठवीं और दसवीं क्लास पास कर रखी है या फिर आपके पास पंजाबी लैंग्वेज की नॉलेज है, मतलब पंजाबी लैंग्वेज में आपकी एट्थ क्लास पास होनी चाहिए, साथ में आपके पास रेलेवेंट फील्ड में एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हो। दो पोस्ट है इसमें, एससी और जनरल की, मेल कैंडिडेट्स की है और डीसी रेट पर इसमें आप लोग को सैलरी मिलेगी। अगली जो पोस्ट है वो है Helper की। इसमें क्वालिफिकेशन मांगी है मिडिल स्टैंडर्ड विद एट्थ और साथ में पंजाबी लैंग्वेज की नॉलेज मांगी है। इसमें कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा। एक पोस्ट है इसमें और ये मेल कैंडिडेट्स के लिए है और ये डीसी रेट पर है, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने बोला है कि डिटेल नोटिफिकेशन के लिए आप लोग इनकी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। एंड ये जो निकली है, इन्होंने पोस्ट निकाली, ये आप लोगों के पहले, मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखो, पहले एक साल के लिए आप लोगों के लिए ये की जाएगी, बाद में एक्चुअली फर्स्ट वन ईयर के लिए आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर रखा जाएगा, बाद में इसको तीन साल तक एक्सटेंड कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद काम अच्छा लगा तो आप लोग को परमानेंट भी कर सकते हैं। सो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी। लास्ट डेट मैंने आप लोगों को बता दी बाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस है। इसके अलावा कोई डाउट्स हो तो आप लोग पूछ सकते हो। एंड वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना एंड चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना।